नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल नाइन प्लैनेट सॉल्यूशन में आप सबका स्वागत है। मैं पुदार नेहा आज आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आई हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो हर इंसान की आजकल की निजी ज़िंदगी के ऊपर ये इस चीज़ का बहुत ज़्यादा प्रभाव चलता है। Depression, एंग्जाइटी। क्यों होता है depression? क्यों हम हर टाइम टेंशन में रहते हैं? हम पीछे जाते हैं हमारे दादाजी वाले टाइम पे, तो हम देखें कि उस टाइम के लोगों में ये बीमारी नहीं थी, depression या एंग्जाइटी। मतलब ये क्यों होता है depression? क्यों हो जाते हैं लोग depression का शिकार? इतना वो क्यों सोचते हैं कि उनको ऐसी तकलीफ आ जाती है? और उस टाइम पे ये बीमारी नहीं थी। वो बीमारी ये इसलिए नहीं थी क्योंकि लोगों के पास इसका बहुत सिंपल और सरल उपाय था। आज मैं आपसे उसी उपाय के बारे में बात करूंगी। इसका उपाय क्या है? एक्चुअली में अब हुआ क्या है कि हमारी लाइफ नेचुरल नहीं रही। हम नेचुरल नहीं खाते, हम नेचुरल ब्रीथ नहीं करते, हमें हर टाइम एसी में रहना पसंद है, हम बाहर की हवा नहीं खाते, हम अपनी बॉडी के ऊपर चंद्रमा की किरणें नहीं लेते, सूर्य का प्रभाव नहीं लेते। इन सब ये चीज़ें हमारे लिए बीमारियों का कारक बन चुकी हैं। इन चीज़ों की वजह से बीमारियां बढ़ रही हैं। Depression मन की स्थिति के अनुसार होता है। पुराने ज़माने में लोग खुले में सोया करते थे, छतों पे सोया करते थे। सारी रात चंद्रमा की रेज उनकी बॉडी के ऊपर पड़ती थी, जिसकी वजह से उनका अंदरूनी बल उनको इतना स्ट्रांग हो जाता था कि उनके ऊपर depression नाम की ये बीमारी असर नहीं करती थी। उनको नींद की गोलियां नहीं खानी पड़ती थी। सारा दिन काम करते थे, रात को आराम से सोते थे, सुबह उठते थे और फिर उनका दिनचर्या शुरू हो जाता था। हमारी लाइफ में मैं ये मानती हूँ कि टेंशन्स बढ़ चुकी हैं, लाइफस्टाइल चेंज हो चुके हैं, लेकिन फिर भी हमें नेचुरल चीज़ों से जुड़े रहना चाहिए। जिनको भी depression की प्रॉब्लम्स हैं, जिनकी भी मनोस्थिति खराब रहती है, वो लोग पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, सिप सिप करके पिएं, बट जितना ज़्यादा पी सकते हैं उतना पिएं और पानी वेस्ट ना करें। लाइक उन लोगों को क्या आदत होगी कि वो ब्रश करते हैं, टैप खुला है, नहाते हैं, साबुन लगा रहे हैं, बट शावर खुला है, तो ये वेस्टेज ऑफ वाटर है, उसको बंद करें। इस चीज़ के ऊपर विशेष ध्यान दें। आप इस चीज़ के ऊपर जब ध्यान देंगे तो आपका depression, anxiety कम होना शुरू हो जाएगी। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए और उसके बाद भी आपको कम फ़र्क लग रहा है, इतना फ़र्क नहीं आ रहा, तो जब भी चंद्रमा बढ़ती हुई स्थिति में होता है, जब चंद्रमा बढ़ रहे होते हैं, उस टाइम पे रात को वॉक कीजिए, चंद्रमा की रेज अपनी बॉडी के ऊपर लीजिए। चंद्रमा की किरणों से आपकी बॉडी को ताकत मिलेगी, आपके मन को एक बल मिलेगा, जिससे आपको इस नामुराद बीमारी depression से छुटकारा मिलेगा। एक तो जब आप वॉक करेंगे थोड़ी थकावट भी हो जाएगी, उससे आपको घर आके अच्छी नींद भी आ जाएगी, आप सोएंगे नहीं। और उसके बाद सबसे बड़ी बात यह है कि जब आपको डायरेक्ट चंद्रमा से बल मिलेगा तो वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जब हम अपने घर में ही अपनी निजी ज़िंदगी में नेचुरल चीज़ों से जुड़े रहेंगे तो हमें ऐसी तकलीफ़ों का सामना थोड़ा कम करना पड़ेगा। शुक्रिया दोस्तों मुझे सपोर्ट करने के लिए, मेरे चैनल को LIKE करने के लिए, SHARE करने के लिए और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करने के लिए। मेरे वीडियोस आते रहेंगे, आप देखते रहिए और SHARE करते रहिए। धन्यवाद।